वाडी पूली स्टेशन अंतरगत आठवा चौक के सामने रविवार की रात एक यूवक की दुरघटना में मौथ होने से शेत्र में हड़कम मचा हुआ है प्राप्त जानकारी के अनुसार आठवा मैल रामजी अमबेटकर नगर ग्राम पंचायत के तरफ रहने वाला यूवक रामईश्वर रगुनात लोनारे उम्र चत्तिस वर्ष एक घर से रात को निकला था घर से निकलने के बार डॉक्टर राठे क्लिनिक के आग्यम रावती रोड पर यूवक आया उसी दौरान अकोला से रायपूर के और जा रही अमरावती मार्क से गाड़ी क्रमांग के मेच 28 बीबी उनास इत्तिस की चपेट में रामेश्वर आने से उसकी घटना स्थल पर ह मौत हो गई ड्रावर ने बताए कि यूवक रामेश्वर डिवाइडर पर जाड़ी में छिपा था ट्रक को देखते उसने गाड़ी के आगे चलांग लगाए जिसे गाड़ी पर ब्रिक का संतुलन नहीं बन पाया और यूवक के उपर से गाड़ी चली गई तुरंत जानका पुलिस को दी गई वाड़ी पुलिस घटना स्थल पर पहुँचते ही पंचनामा किया साथ ही शव को सरकार इस्पिताल में भीज दिया गया ट्रक के ड्राइवर अजहर बेग और क्लीनर वसीम शा थे पुलिस द्वारा 289 304 सह कलम 134 177 के तहत मोटर वहन अप्राद दर्श किया गया है दुरगटना होते ही ट्रक ड्राइवर भैबित हुआ और कुछ दूर जाते ड्राइवर तथा क्लीनर ने गाड़ी आगे खड़ी कर भागे कुछ समय बाद मामला शांत होते ही ड्राइवर और क्लीनर ने दुरगटना की कबूली दी युवक रामेश्वर के घर पर कुछ विवाद होने के जानकारी सामने आई है जिस कारण वो गुस्से में घर से निकला था और अचानक गाड़ी के सामने आने से उसकी मौत हो गए घटना के बाद परीजन वहां आए रोते हुए शव को देखते उन्होंने ऐसा वेक्ट किया था आगे की जाच वाड़े को लिस कर रही है